Welcome to new episode of Singh auto zone. दोस्तों आज हम कंपेयर करने जा रहे हैं 2019 इसी साल सेकेंड हाफ में ऐसी दो इलेक्ट्रिकल बिल्कुल हाई एंड कह सकते हैं जिनमें से एक एसयूवी टाइप है। मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर MG Motors की eZS और साथ में जो निसान की लीफ जो कि वर्ल्ड की एक मानी हुई electric car है, इन दोनों का कंपैरिजन करेंगे। अगर आप इंटरेस्ट रखते हो इलेक्ट्रिकल व्हीकल सेगमेंट में जीरो एमिशन में, तो बिल्कुल दोस्तों इंपॉर्टेंट रहेगी वीडियो, बने रही वीडियो के साथ। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए जल्दी से और वीडियो भी स्टार्ट कर लेते हैं जल्दी से। यहाँ इनकी स्पेसिफिकेशन से पहले पहले दोनों गाड़ियों का थोड़ा ओवरऑल डिटेल की बात कर लेते हैं, जिसमें से पहले बात करते हैं MG Motors के बारे में। वैसे तो ये यूके का ब्रांड है, बट इसको बाद में चाइनीज की कंपनी ने खरीद लिया था एक बार दोबारा, मतलब दो बार ये चाइनीज की कंपनी द्वारा आज की डेट में SAIC का पार्ट है। जो हम सब जानते हैं कि शेवलेट है जिसने अपने इंडिया से पैकअप कर लिया था, उसी का जो प्लांट था हलोल गुजरात में, उसको टेक ओवर किया था MG Motors ने। काफ़ी बड़ी इन्वेस्टमेंट रही थी। और अभी स्टार्टिंग में एमजी की जो फर्स्ट प्रोडक्ट ऑलरेडी हेक्टर जो कि एसयूवी है, ज़्यादातर इनकी एसयूवी प्रोफाइल ज़्यादा है MG Motors के, तो जो फर्स्ट प्रोडक्ट है एसयूवी उसको लॉन्च कर दिया गया है। मई में उसकी बुकिंग शुरू हो जाएगी, जून तक उसकी डिलीवरी भी स्टार्ट हो जाएगी। बट जो उसका सेकंड प्रोडक्ट है वो बिल्कुल कंफर्म है, एक इलेक्ट्रिकल एसयूवी <coughs> जिसका नाम है eZS। और इसको अभी स्टार्टिंग में तकरीबन ट्वेंटी मेट्रो जो मेन बड़ी मेट्रो सिटीज है वहाँ पर इसको लॉन्च करने की प्लानिंग है। और इसका जो मेन पार्ट रहेगा वो रहेगा इसका प्राइस, जो कि काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन देने वाला है जितनी भी और गाड़ियाँ, क्योंकि हम सब जानते हैं कि China already number one market है इलेक्ट्रिकल व्हीकल सेगमेंट में, सब कुछ डेवलप है वहाँ पर, काफ़ी ज़्यादा मास लेवल पे वहाँ पे गाड़ियाँ या लिथियम आयन बैटरीज बनाई जाती हैं, जिसकी वजह से ओवरऑल जो कॉस्टिंग है वो कम है। तो बिल्कुल कड़ी टक्कर होने वाली है यहाँ पर देने वाली है चाइना की जो भी गाड़ी आगे मार्केट में लॉन्च होगी, नॉट ओनली eZS, इसके अलावा जो भी electric car लॉन्च होगी वो कड़ी टक्कर देगी बाकी गाड़ियों को। सेकंड कार की बात करें वो है निसान की लीफ, वर्ल्ड की मानी हुई एक बिल्कुल हाई एंड electric car है। 2010 में इसको फर्स्ट टाइम लॉन्च किया गया था। अब तक तकरीबन 4 लाख से ज़्यादा यूनिट इसके वर्ल्ड वाइड सेल हो चुके हैं, तकरीबन 4% से ज़्यादा इसका मार्केट शेयर है अगर हम ग्लोबली बात करें। अभी स्टार्टिंग में इसको सिर्फ CKD यूनिट यानी कि कंप्लीट नॉकडाउन यूनिट के द्वारा ही इंडिया में <coughs> असेंबल करके सेल किया जाएगा। इसको यहीं आगे चलकर इसको यहाँ पर इसमें जो कोशिश की जाएगी तो मैक्सिमम जो इसकी लोकलाइजेशन है उसको बढ़ाया जाए, क्योंकि हम सब जानते हैं कि जो फेम टू में सब पॉलिसीज में कुछ चेंज आया उसमें गवर्नमेंट ने क्लियर कर दिया है कि इन कंपनीज को किसी भी तरह की सब्सिडी या इंसेंटिव लेना तो उसके लिए कम से कम 50% उनको जो लोकलाइजेशन है उस प्रोजेक्ट की करनी होगी। तो ऐसे में बिल्कुल अगर लीफ भी कंपटीशन देना चाहती है, क्योंकि ज़्यादा प्राइस एक रेंज से ज़्यादा ही प्राइस रहेगा, तो ऐसे में सेल जो उसमें सेल सेल पार्ट में काफ़ी ज़्यादा फर्क आ जाता है, तो बिल्कुल काफ़ी चांस है कि आगे चलकर इसको इंडिया में इसकी प्रोडक्शन की जाए।
अब इन दोनों गाड़ियों की स्पेसिफिकेशन की कंपैरिजन कर लेते हैं, जिसमें सबसे पहले आता है इनका लिथियम पैक। दोनों ही में, दोनों ही गाड़ियों में high density lithium lithium power battery pack रहेगा, जिसमें अगर बात करें MG Motors की तो यहाँ पर दो ऑप्शंस रहती है, एक 45 किलोवाट का, एक 52.5 किलो। और वहीं अगर लीफ की बात करो तो यहाँ पर आपको 40 किलोवाट और 62 किलोवाट का बैटरी पैक मिलेगा। बट इंडिया में अभी स्टार्टिंग में आपको जो मीडियम रेंज के बैटरी पैक ही अवेलेबल होंगे, क्योंकि हाई एंड ज़्यादा बैटरी पैक नो वहाँ पर रेंज तो ज़्यादा होती है, बट उस केस में प्राइस भी बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है। तो ऐसे में sale sale point of view से अभी स्टार्टिंग में जो मिड रेंज के जो इनके बैटरी पैक है वो ही आई थिंक अवेलेबल हो गए। आगे चल के आपको बिल्कुल जैसे जैसे इनकी सेल का थोड़ा फर्क पड़ेगा तो आपको जो ज़्यादा रेंज के इनके बैटरी पैक है वो भी अवेलेबल होंगे। तो बिल्कुल अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पर MG Motors की, तो इसमें जो बैटरी, माफ कीजिए, मोटर है वो तकरीबन 110 किलोवाट की मैक्सिमम पावर जनरेट करेगी, जिसमें 350 न्यूटन मीटर का आपको टॉर्क भी मिलेगा। वहीं लीफ में आपको 100 सेम आपको वही तकरीबन 110 किलोवाट की मोटर मिलेगी, जो कि एक सौ एचपी पावर जनरेट करेगी और तकरीबन इतना ही 350 के आसपास आपको टॉर्क भी मिलेगा। अगर हम बात करें अब रेंज की, तो यहाँ पर MG Motors की जो खासियत है उसकी रेंज ही है। दोनों गाड़ियों की जो खासियत है वो इनकी रेंज है। जहां MG Motors में हमें 400 से ज़्यादा इसकी रेंज मिलने वाली है, बट वहाँ 430 की रेंज बताते हैं। बट कंडीशन ये है कि अगर आप इसको कंटिन्यूस 60 की स्पीड पर चलाएं, बट जो कि प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, तो but on the average road पर आपको 350 के आसपास रेंज मिलने वाली है। वहीं सेम रेंज 350 की आपको निसान लीफ में भी मिलेगी ऑन रोड। अगर की पिकअप की बात करो तो यहाँ पर zero to fifty in three seconds MG Motors आपको पिकअप प्रोवाइड करेगा। वहीं <clears throat> हम अगर बात करें लीफ की, तो वहाँ पर आपको डीसी फास्ट चार्जर मिलेगा तकरीबन 6.6 किलोवाट का नॉर्मल। वहीं डीसी जो जो फास्ट चार्जर है वो आपको तकरीबन 100 किलोवाट का मिलेगा, जो कि सिर्फ और सिर्फ 30 मिनट्स में आपकी 80 परसेंट गाड़ी को चार्ज करेगा। इसके अलावा दोस्तों अगर उनके हाई एंड features की बात करें तो दोनों ही गाड़ी जो एक जो काफ़ी इनके हाई एंड features हैं उनको यहाँ पे टॉप मॉडल मिलने वाले हैं, जिसमें से अगर बात करें तो eight inch touch screen informative coloured informative system आपको मिलेगा। सतारह इंच अलॉयज आप दोनों गाड़ियों में मिलने वाले हैं। Cruise control, lane assist, dual air bag, ABS with EBD ये भी आपको स्टैंडर्ड मिलने वाला है। इसके अलावा वहीं अगर लीफ की बात करें तो यहाँ पर आपको सेवन इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलने वाला है। वहीं पर आपको साथ में एक छोटा पाँच इंच का डिजिटल स्पीडोमीटर भी मिलेगा। एप्पल कारप्ले, एंड्रॉइड ऑटो ये सब आपको टॉप मिडल टॉप मॉडल में भी मिलेगी। इसके अलावा एक जो स्टैंडर्ड फीचर्स रहेगा जो कि आज की डेट में हर electric car में जो कंपलसरी आ रहा है वो है रीजनरेटिव ब्रेकिंग। इसमें क्या है, इस मैकेनिज्म में जब भी आप ब्रेक मारते हो तो उस दौरान इलेक्ट्रिसिटी जब प्रोड्यूस होती है जो कि दोबारा से आपकी लिथियम आयन बैटरी को चार्ज करता है। तकरीबन फुल एक सिंगल फुल चार्जिंग के दौरान seven to eight percent extra आपकी जो लिथियम आयन बैटरी है वो चार्ज हो जाती है बिकॉज ऑफ रीजनरेटिव ब्रेकिंग। तो बिल्कुल दोस्तों लास्ट में अगर प्राइस की बात करें तो जैसा मैंने पहले ही बताया कि MG Motors अपने प्राइस की वजह से काफ़ी चर्चा में आने वाली है।
तकरीबन सतारह से अठारह लाख के आसपास इसका प्राइस निकल कर आ रहा है। वहीं लीफ बिल्कुल वर्ल्ड की मानी हुई कार तो है, बट इसका प्राइस भी उस हिसाब से काफ़ी ज़्यादा है। बीस से बाईस तेईस लाख तक इसका प्राइस जाएगा। अभी स्टार्टिंग में क्योंकि सीकेडी यूनिट आ रहा है तो ऐसे में काफ़ी चांसेस है कि जो इंपोर्ट ड्यूटी पर लगने के बाद इसका प्राइस में अभी थोड़ा ज़्यादा ही रहेगा। बट आगे चलकर जब इसका बिल्कुल मेड इन इंडिया प्रोडक्ट होगा या काफ़ी ज़्यादा लोकलाइजेशन कर लेंगे इस प्रोडक्ट की, तो तब आपका फ़र्क पड़ेगा प्राइस में, इसमें कोई शक नहीं है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद।